Hello friends, welcome back. आज मैं आपको दिखाऊंगी आलू का पराठा जो हम बाज़ार से भी ज़्यादा हेल्दी और अच्छा बनाएंगे। तो चलिए हम इसके लिए बॉइल्ड पोटैटो ले लिए हैं, मैंने मैश कर लिए हैं उनको, तीन चार लिए हैं। और ये मैंने गुंदा हुआ आटा लिया है। अब मैं ये चॉप्ड अनियन लूँगी। अब मेरे पास थोड़े से कटे हुए प्याज है और धनिया है कटा हुआ, बारीक कटा हुआ, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ अदरक। ये मैंने आलू का मिक्सचर बनाने के लिए लिए हैं। अब मैं थोड़े से अनियन डालूंगी इसमें। हम इसका अच्छे से मिक्सचर बना लेते हैं। तो अब मैं अदरक थोड़ी सी लूँगी, मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ, आपने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालना है ये सब कुछ। अब मैं धनिया डालूंगी इसमें। अगर आप प्याज नहीं भी डालना चाहते तो तभी भी ये अच्छा बनता है, बट प्याज के साथ एक और एक्स्ट्रा फ्लेवर आ जाता है इसमें। अब मैं थोड़ा सा नमक, नमक भी स्वाद के अनुसार, थोड़ी सी लाल मिर्च। अब चुटकी भर मैं दो चुटकी लूँगी मैं जवैन की, थोड़ा सा आमचूर एक टीस्पून। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी। ये देखने में भी काफ़ी सुंदर लग रहा है और खाने में तो टेस्टी होगा ही।
हमारा मिक्सचर अच्छे से रेडी हो चुका है। अब हम इसको स्टफ्ड करेंगे परांठे में। तो चलिए वो कैसे करते हैं।
अब मैं थोड़ा सा आटा लूँगी और इसको ऐसे पेड़े की तरह बना लूँगी इस तरीके से। थोड़ा सा सूखा आटा लूँगी, इसके साथ ही मैं इसको बेलूँगी। ऐसे हमने इसको बेलना है। अब मैं इसमें घी लगाऊंगी। मैं यहाँ पे देसी घी का यूज़ कर रही हूँ, मैंने इसको मेल्ट नहीं किया है। आप चाहो तो मेल्ट करके भी लगा सकते हो। अब मैं इसमें आलू स्टफ़ करूँगी। आलू थोड़े ज़्यादा लेने हैं हमने, तभी ये ज़्यादा टेस्टी बनता है। अब इसको ऐसे रैप कर लेंगे अच्छे से इस तरीके से। थोड़ा सूखा आटा लेंगे।
और अब इसको बेल देंगे। धीरे धीरे बेलिए ताकि ये टूटे ना कहीं से, क्योंकि हमने आटा कम और आलू ज़्यादा लिए हैं। इस तरीके से बेल लिया है। अब हम इसको तवे के ऊपर डालेंगे। पहले मैंने तवा थोड़ा सा प्री हीट कर लिया है। अब हम इस पर थोड़ा सा घी डाल देंगे। जो परांठे होते हैं वो घी के बिना तो बिल्कुल अच्छे नहीं लगते, तो इसमें घी ज़्यादा डालिए। अब हम इसको टोस्ट करेंगे। थोड़ा सा सेक लग चुका है नीचे से। अब मैं इसको टॉस कर रही हूँ। ये देखिए, एक तरफ से हमारा पकना शुरू हो गया है। ये टिपिकल इंडियन और हेल्दी और हैवी ब्रेकफास्ट है, आलू का परांठा विद देसी घी के साथ। तो अब हम इस पर दूसरी तरफ मैं घी लगा रही हूँ। घी लगाने के बाद ये अच्छे से पकता है इस तरीके से। अब मैं इसको पलटने के बाद थोड़ा सा धीमी आंच पे कर दूंगी। तो ये देखिए, ये फूलने लगा है। ये हमारा आलू का परांठा इस तरीके से बन गया है, रेडी हो गया है। अब हम इसको सर्व करेंगे। मैं प्लेट में इसको सर्व कर रही हूँ ऐसे। अब मैं इसके ऊपर बटर रखूँगी और अचार के साथ हम इसको सर्व करेंगे। ये देखिए, हमारा आलू का परांठा तैयार है सर्व करने के लिए। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe my channel Reet recipes.